हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों। इस चैप्टर में हम लोग अब चर्चा करेंगे एजुकेशन चैप्टर के बारे में। एजुकेशन अर्थात शिक्षा। तो बहुत छोटा सा चैप्टर है, दो एक सवाल बनते हैं हमारे वनडे एग्जाम्स के लिए। तो चलिए Introduction में सबसे पहले जो मॉडर्न एजुकेशन है जिसकी हम लोग चर्चा करने वाले हैं, ये कब आता है? तो British rule के वक्त आता है। उसके पहले हमारे यहाँ एजुकेशन था, लेकिन ये गुरुकुल और मदरसा के फॉर्म में था और ज़्यादा हद तक ये रिलीजियस एजुकेशन, जिसको धार्मिक शिक्षा कहते हैं, ये रिलीजियस एजुकेशन के तौर पे देखा जाता था। East india company भी अपने शुरुआती साठ सालों में ज़्यादा एजुकेशन के लिए कुछ करती नहीं है और इवन England में जो universal education है ये काफ़ी बाद में आता है। और इसके अलावा अगर हम देखें शुरुआती दौर में जो तीन मेजर बॉडीज़ हैं जिसने एजुकेशन के लिए भारत में काम किया, तो एक तो है ब्रिटिश गवर्नमेंट और उनके साथ जुड़ी हुई है East India Company, Christian missionaries हैं और तीसरे हैं इंडियन इंटेलेक्चुअल्स या रिफॉर्मर्स। इस पे हम लोग इस चैप्टर में चर्चा नहीं करेंगे, हमने पहले ही कर रखा है। जैसे राजा राम मोहन रॉय की हमने चर्चा की कि भाई हिंदू कॉलेज इन्होंने चलाया, या हमने अन्नी बेसेंट की चर्चा की, या हमने फुले साहब की बातचीत की है, या कहें तो ईश्वर चंद्र विद्यासागर की बात की, डिरोजियो की बात की। तो ये जो तमाम लोग हैं इनकी चर्चा हमने कर रखी है। तो इंटेलेक्चुअल्स और रिफॉर्मर्स को वहीं पे कर लिया। हम ये दो थोड़ा बहुत यहाँ देखेंगे, इसमें भी इस पर हल्की से चर्चा, ज्यादा हद तक इस पे कि गवर्नमेंट क्या करती है। और जहां तक इंटेलेक्चुअल्स की बात है, यहाँ पे सिर्फ एक चीज जगह पे हम लोग भारतीयों की बात करेंगे जिसका नाम अंत में आएगा, वर्धा स्कीम ऑफ एजुकेशन। तो ये तीन मेजर हेडिंग्स के अंतर्गत इसको पढ़ना है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो सत्रह सौ सत्तावन से ब्रिटिश भारत में पलासी की युद्ध के बाद एक तरह से काबिज हो गए थे, कब्जा कर चुके हैं ये। और पहले फेज में अठारह सौ बारह, क्योंकि अठारह सौ तेरह में एक चार्टर एक्ट पास होता है, तो पहले जो ये कहेंगे चौवन साल में जो ब्रिटिशर्स ने किया वो ये था कि कहीं एक स्कूल खोल दिया, कहीं एक मदरसा खोल दिया, तो कुछ खास ऐसा इन्होंने किया नहीं एजुकेशन को लेकर। तो जो भी कुछ किया वो इसलिए किया क्योंकि इनको कुछ भारतीय चाहिए थे, एजुकेटेड भारतीय चाहिए थे, क्योंकि हर चीज के लिए ये अंग्रेज लोगों को ला नहीं सकते थे, England से नहीं ला सकते थे, तो कुछ एजुकेटेड इंडियंस चाहिए थे जो कि इनके लिए क्लरिकल जॉब्स कर सकें। तो ये एडमिनिस्ट्रेशन जो लैंड का चलाना है, भारत का चलाना है, इसके लिए इनको कुछ भारतीयों की जरूरत थी। इसके अलावा ये भारतीय लोकल कस्टम्स भी जानना चाहते थे, लॉज भी जानना चाहते थे। अब भाई भारत पर रूल करना है, हुकूमत चलानी है, तो यहाँ के कानून क्या थी, किस तरीके से ये देश चलता था, तो इन सब चीज़ों को समझने के लिए थोड़ा बहुत इन्होंने प्रयास किया एजुकेशन को लेकर। इसके अलावा ब्रिटिश इंडिया कंपनी को कोई मतलब नहीं था एजुकेशन को लेकर, कुछ माइनर एक्सेप्शन जिसमें चार पॉइंट मैं यहां बता रहा हूं।
पहला याद रखिए कलकत्ता मदरसा किसने शुरू किया? वॉरेन हेस्टिंग्स ने। कब शुरू किया? सत्रह सौ इक्यासी। किस लिए किया? मुस्लिम लॉ और सब्जेक्ट्स के लिए। दूसरा संस्कृत कॉलेज किसने शुरू किया? जोनाथन डंकन। कब किया? वाराणसी। किस चीज के लिए? हिंदू लॉ एंड फिलोसफी के लिए। और सत्रह सौ बिरानवे भी देख सकते हैं। दोनों ही किस लिए थे? मेनली क्वालिफाइड इंडियंस के सप्लाई के लिए, जो हमने पहली बात की administration of the law courts में जो कंपनी के थे उसमें एडमिनिस्ट्रेशन चलाने के लिए इनकी जरूरत थी। इसके अलावा एक और बहुत important Asiatic Society of Bengal किसने शुरू किया? William Jones। कहां शुरू किया? कलकत्ता। कब शुरू किया? सत्रह सौ चौरासी। तो ये जो चार पॉइंट हैं इसको रट लीजिए कि कलकत्ता मदरसा वॉरेन हेस्टिंग्स, एक पन्ने पे लिख लीजिए, कलकत्ता मदरसा वॉरेन हेस्टिंग्स सत्रह सौ इक्यासी, Muslim law and subject, Sanskrit college Varanasi Jonathan Duncan सत्रह सौ बानवे, Hindu law philosophy, Asiatic Society Bengal William Jones Calcutta सत्रह सौ चौरासी। बस इतना ही रटना है आपको। इसके बाद एक और कॉलेज की बात की जाए, Fort William College कब बना? अठारह सौ में। कहां बना? कलकत्ता। किसने बनाया? Lord Wellesley। क्यों बनाया? क्योंकि सिविल सर्वेंट्स के ट्रेनिंग के लिए, जो कंपनी के सिविल सर्वेंट्स थे उन्हें भारतीय लैंग्वेज और भारतीय कस्टम्स में ट्रेन करने के लिए ये कॉलेज का स्थापना किया गया था। इसको एकदम याद कर लें, रट लें। अठारह सौ में कलकत्ता में लॉर्ड वेलेस्ली ने Fort William College की स्थापना की है सिविल सर्वेंट्स को ट्रेन करने के लिए। ऐसे करके एक सवाल अगर मान लीजिए आ जाए, एक तरफ दे दिया भाई इंस्टीट्यूशन, दूसरे तरफ दे दिया गया फाउंडर, और बोला जा रहा है कि भाई इसमें से कौन से करेक्ट हैं जो सही से आपको मिलाया गया है, या आपसे ये बोल दे कभी कि भाई इसको मैच the following करो। तो अभी जस्ट हमने देखा कि भाई कलकत्ता मदरसा तो वॉरेन हेस्टिंग्स ने ही किया है, तो मतलब टू तो सही है, मतलब ये गलत है और ये भी गलत है, और अब वन का ही सोचना है। संस्कृत कॉलेज एट बनारस अभी हमने देखा जोनाथन डंकन है, तो भाई ये भी गलत है, तो आंसर क्या हो गया? बी, मतलब टू। तो ये था एक। अब दूसरा मिशनरीज की बात की जाए, मिशनरीज का क्या है, ये भारत में वेस्टर्न एजुकेशन लाना चाहते हैं। किस लिए? अपने प्रोसेलाइटिजिंग एक्टिविटीज के लिए। मतलब भारतीय लोग जो हिंदू हैं, मुसलमान हैं, उन्हें क्रिश्चियन धर्म की ओर ले जाने के लिए ये इस चीज के लिए भारत में आए थे और इसके लिए एजुकेशन को प्रचार प्रसार करना चाहते थे। यहाँ पे ये क्या कर रहे हैं, लोगों को क्रिश्चियन धर्म की ओर ले जा रहे हैं और क्या कहते हैं कि भाई सिविलाइज कर रहे हैं। इनका तो मानना है कि भारतीय जो है वो बर्बर हैं, बैकवर्ड हैं, ये क्या है, व्हाइट मैन का बर्डन है, ये सिविलाइज्ड नहीं है, they are very backward in nature. This is the thought that these English had. Missionaries का सोच क्या है कि भाई ये भारतीय बैकवर्ड है, इसको तो कुछ समझ में ही नहीं आता एकदम, इसको हम सिविलाइज करेंगे। और इनका मानना था कि ये गोरे चमड़े वाले जो व्हाइट पीपल हैं, they have a duty to civilize these you know brown और the black people. तो ये इनका सोच था और इस कारण से ये यहाँ पे एजुकेशन को लाना चाहते थे, क्योंकि इनके हिसाब से एजुकेशन एक मीन है, एक तरीका है जो एक इंड है, मतलब क्रिश्चियनिटी तक पहुंचने का ये इंड है। यहाँ पे एक बहुत बड़ा नाम विलियम कैरी का, एक बैप्टिस्ट मिशनरी है, ये भारत में तिरानवे में आते हैं और सात साल के अंदर में श्रीरामपुर, ये हमने पढ़ा था डैनिश लोगों का एरिया है, यहाँ पर कई सारा स्कूल खोलते हैं इसके अराउंड सराउंड में। और एक और नाम चार्ल्स ग्रांट, ये father of modern education in India कहलाते हैं, because ये भी एक मिशनरी थे और इनके काम के तहत अठारह सौ तेरह में चार्टर एक्ट जो पास हुआ उसमें एक लाख रुपया मिला था एजुकेशन के लिए, जो अठारह सौ तेरह जिसको हम लोग अब सेकेंड फेज के तौर पे देखेंगे। और उसका पहला पॉइंट ये, इस काम के लिए विलियम ग्रांट साहब को फादर ऑफ मॉडर्न एजुकेशन कहा जाता है, क्योंकि इन्होंने एक लाख रुपया कंपनी से मुहैया कराया कि भाई भारतीयों को पढ़ाने के लिए, उसमें मॉडर्न साइंस का नॉलेज देने के लिए ये सारी चीजें होनी चाहिए, और इसलिए ये हुआ। ऑफिशियल परमिशन भी जो मिशनरीज को भारत में काम करने का था वो यहीं पे मिला। तो सेकंड फेज अब अठारह सौ तेरह से अठारह सौ तिरपन तक के लिए सेकंड फेज है। तिरपन को हम लोग इसलिए सेकंड फेज पे रख रहे हैं क्योंकि अठारह सौ चौवन में एक आप आगे देखेंगे वुड्स डिस्पैच आता है। दोस्तों एक चीज याद रखिए, यहाँ पे एक क्वेश्चन कभी कभी आता है क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में अरेंज कीजिए कि पहले कौन हुआ बाद में कौन हुआ, जैसे चार इवेंट दे दिया और बोल रहे हैं इसको अरेंज कीजिए क्रोनोलॉजिकल में, वन टू थ्री फोर क्या है। तो इसको आपको याद रखते चलना है कि भाई वुड्स डिस्पैच आगे आएगा, तो मैं लास्ट में ये भी बता दूंगा आपको। यहां पर एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो मैकॉले मिनट्स। अब दिक्कत क्या हुई कि भारत में एक लाख रुपया तो दिया जा रहा है, लेकिन क्या पढ़ाना है इसको सवाल हो गया कि भाई अंग्रेजी में पढ़ाएं या भारतीय वर्नाकुलर लैंग्वेज में पढ़ाएं जो देशी भाषा है, क्या पढ़ाएं, वेस्टर्न एजुकेशन पढ़ाएं या भारतीय जो पढ़े आ रहे थे मान लीजिए जो मदरसा में या उनका जो गुरुकुल है जिसमें ट्रेडिशनल लर्निंग होती थी वो पढ़ाएं। तो ये सबको सॉल्व किसने किया? थॉमस बेबिंगटन मैकॉले, जो कि चेयरमैन थे किसके, General Committee of Public Instruction, और इनको अपॉइंट किसने किया? लॉर्ड विलियम बेंटिक जो गवर्नर जनरल हैं। तो इन्होंने ये करा। और मैकॉले जो थे एक एंग्लिसिस्ट थे। यहाँ पे दो टाइप के लोग थे, एक थे ओरिएंटलिस्ट और एक थे एंग्लिसिस्ट। एंग्लिसिस्ट जो मानते थे कि वेस्टर्न एजुकेशन लाया जाए, अंग्रेजी माध्यम में पढ़ाई जाए, और ये जो एंग्लिसिस्ट थे ये भारतीय लर्निंग को बिल्कुल भी इज्जत नहीं देते थे, इनको कंटेम्प्ट था। ऐसे कई सारे लोग थे जैसे रेवरेंड अलेक्जेंडर डफ हैं, जे आर कॉल्विन हैं। वहीं पे आप देखेंगे दूसरे साइड ओरिएंटलिस्ट हैं जिनकी चर्चा मैं कर रहा था, जैसे जेम्स प्रिंसेप, इन्होंने अशोका के स्क्रिप्ट को डिसिफर किया था, हेनरी थॉमस कोलब्रुक है, ये तमाम लोग हो गए ओरिएंटलिस्ट। तो इन्होंने जो प्रपोजल दिया उसी को कहते हैं मैकॉले मिनट। और ये प्रपोजल है किस चीज से जुड़ा हुआ? एजुकेशन ऑफ इंडियंस। तो इसको याद रखिए, मैकॉले मिनट क्या है? एजुकेशन से जुड़ा हुआ है। प्रपोजल को थोड़ा सा देख लें। प्रपोजल कहती है इंग्लिश एजुकेशन दीजिए ट्रेडिशनल इंडियन लर्निंग की जगह पर। और क्यों देना चाहिए? क्योंकि ओरिएंटल कल्चर, ओरिएंटल होता है फार ईस्ट, मतलब जो सुदूर पूर्व हो गया, पूर्व का मतलब जापान, चाइना, आपका फिजी, ये जो पूर्व वाली कंट्रीज हो जाती है उनको ओरिएंटलिस्ट कहते हैं। तो ये कहते हैं कि ओरिएंटल स्टडी डिफेक्टिव है और अनहोली है, कि सही भी नहीं है और धर्म के अनुकूल भी नहीं है। ये कहते हैं कि, कि हम सिर्फ कुछ लोगों को पढ़ाएंगे, अपर और मिडिल क्लास के बच्चों को पढ़ाएंगे। इसके अलावा कहते हैं कि इनको जो पढ़ाएंगे धीरे धीरे इनसे ट्रिकल डाउन करेगा, मतलब नीचे जाएगा, मतलब ऊपर वालों को हमने पढ़ा दिया, अब इनसे एजुकेशन नीचे नीचे ट्रिकल डाउन करेगा नीचे के लोअर मासेस के लोगों को, लोअर क्लास के लोगों को। और इस थ्योरी को इन्होंने कहा फिल्ट्रेशन थ्योरी। ये एक ऐसी भारत की रचना करना चाहते थे जिसमें भारतीय तो हों लेकिन वो सिर्फ भारतीय कलर में होंगे, क्योंकि कलर तो बदलेगा नहीं, ब्लड भी सेम रहेगा, भारतीय रहेगा, लेकिन हर चीज में वो इंग्लिश हो जाएगा, अपने टेस्ट में, अपने एफिलिएशन में। देखिए, मतलब कहने का सेंस है कि चमड़ी मेरी जो है, मेरा कलर जो है वो ब्राउन रहेगा, मेरा खून भी वैसा ही रहेगा भारतीय, लेकिन मेरा पहनावा, मेरा पसंद, मेरी जो सोच है वो अंग्रेज हो जाएगी, मेरी एफिलिएशन, मेरी taste, everything would be English. ये था मैकॉले मिनट्स। याद रखिए किसने लाया, किस चीज से जुड़ा हुआ है, और ये दो चार नाम अगर याद रख लेंगे तो अच्छा रहेगा। तीसरा फेज अठारह सौ चौवन से उन्नीस सौ तक, कौन शुरू करते हैं इस फेज को? जैसे मैंने पहले कहा वुड्स डिस्पैच से शुरू होता है। ये क्या है? चौवन में एक एजुकेशनल डिस्पैच आया। वुड्स डिस्पैच इसलिए कहलाया क्योंकि नाम था आदमी का सर चार्ल्स वुड। थे कौन? President of board of control, जो बाद में भारत के पहले सेक्रेटरी ऑफ स्टेट भी बनते हैं। और इन्होंने इसको किसको भेजा? लॉर्ड डलहौजी को। अब देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है अपने एग्जाम के लिए। ये जो डॉक्यूमेंट है इसको कहा जाता है मैग्ना कार्टा। किस चीज का? भारतीय जो इंग्लिश एजुकेशन था भारत में उसके लिए। ये अर्ली जो मॉडर्न एजुकेशन है उसके history का सबसे लैंडमार्क मोमेंट है। इसको रट लीजिए, अगर कभी पूछे कि मैग्ना कार्टा क्या है तो भाई वुड्स डिस्पैच है। अब मैग्ना कार्टा अपने आप में क्या होता है? तो ये रॉयल चार्टर एक फरमान होता है जो कि पॉलिटिकल राइट्स देता है किनको? आम नागरिकों को। किसके तरफ से? किंग या मोनार्क की तरफ से। कहां के? इंग्लैंड। तो इंग्लैंड के जो आम नागरिक हैं उन्हें जो पॉलिटिकल राइट्स दिया जाता है वहां के राजा के द्वारा, उसे royal charter of political rights कहते हैं। इसके रिकमेंडेशंस क्या हैं? ये कहता है फिल्ट्रेशन थ्योरी, जिसके बारे में अभी हमने चर्चा की, उसको बोलता है गलत है, बोलता है मास एजुकेशन के लिए जाइए। इसके अलावा ये बोलता है कि इंप्रूवमेंट ऑफ वर्नाकुलर कीजिए, मतलब जो लैंग्वेज आपके हैं, ये जो लोकल लैंग्वेजेस, उसको इंप्रूव कीजिए। सेकुलरिज्म को फेवर करता है एजुकेशन में, कि फेवर करता है कि भाई कोई भी मदरसा में जाके मुसलमान जो विद्यार्थी है वो कुरान के बारे में पढ़े और गुरुकुल में जो हिंदू विद्यार्थी है वो गीता के बारे में पढ़े। इससे अच्छा है कि एक सेक्युलरिज्म आए एजुकेशन में। देखिए, अपने रिलीजियस टेक्स्ट को पढ़ना कोई गलत चीज नहीं है, इसमें कहीं कोई गलत नहीं है, लेकिन ये एक सेक्युलरिज्म लाना चाहते हैं कि एजुकेशन में एक मोरल साइंस लाओ, ये जो अपने अपने धर्म या कर्म कांड वाले किताब है उनको ना पढ़ के ये कॉमन चीजें पढ़ें। इसके अलावा ये कहते हैं कि भाई उस दौर में एजुकेशन डिपार्टमेंट सेट करो, कहाँ? बॉम्बे, मद्रास, बंगाल, नॉर्थ वेस्ट और पंजाब, पांच प्रोविंसेस में अठारह सौ पचपन में ये एजुकेशन डिपार्टमेंट सेट करते हैं। और लास्ट में यहां पर तीन नई यूनिवर्सिटीज का गठन होता है, कलकत्ता, बंबई, मद्रास, देख सकते हैं तीनों अठारह सौ सत्तावन में हुआ। उसके बाद पंजाब में बेरासी में, इलाहाबाद में सत्तासी में। तो ये इस दौर में बड़े यूनिवर्सिटीज गठित किए जाते हैं। आप देख सकते हैं कलकत्ता, बम्बे, मद्रास, सब जो इंपॉर्टेंट प्रोविंसेस हैं वहां पे ये यूनिवर्सिटीज सेट हो रही हैं। अब अगला बहुत इंपॉर्टेंट हंटर कमीशन अठारह सौ बेरासी तिरासी में, हेड कौन है? Sir W W Hunter. किसने बनाया, अपॉइंट किसने किया? Lord Ripon. सवाल क्या आएगा भाई, हंटर कमीशन को किसने अपॉइंट किया? तो भाई रिपन ने। हंटर कमीशन के हेड कौन थे? W W Hunter. कब बना? अठारह सौ बेरासी तिरासी में। किससे जुड़ा हुआ है? एजुकेशन। तो चार तरह के सवाल को हंटर कमीशन पे आपसे पूछ सकता है। अब हंटर कमीशन किस लिए था? ये बोलता है कि लोकल बॉडीज जो है, मतलब पंचायत या डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन, म्युनिसिपैलिटी जो हो गई, इनको दे दीजिए कि ये प्राइमरी स्कूल्स को मैनेज करे। प्राइमरी मतलब जो छोटे बच्चे के स्कूल्स हैं, ये लोकल बॉडीज हैंडल करेगी। और इनका मेजर काम था कि ये वुड्स डिस्पैच के जो काम हुए थे, वर्किंग ऑफ वुड्स डिस्पैच, उसको देखे, क्योंकि वुड्स डिस्पैच आया अठारह सौ चौवन में, अब अट्ठाईस उनतीस साल हो गया है। तो वुड्स डिस्पैच के आधार पर जो रिकमेंडेशंस हुए हैं उस पर कितना अच्छा काम हुआ उसको स्टडी करने के लिए हंटर कमीशन को भेजा गया। तो हंटर कमीशन हो गया। अब हम लोग आते हैं अपने चौथे, मतलब उन्नीस सौ एक से उन्नीस सौ बीस के फेज पर। यहां पर सबसे पहला एक बहुत इंपॉर्टेंट कमेटी गठित हो गई है, यूनिवर्सिटीज कमीशन। किसने अपॉइंट किया? फिर देखिए लॉर्ड कर्जन। कौन है लीडर? थॉमस रेले, इसलिए कभी कभी रेले कमीशन भी कहते हैं। थॉमस रेले क्या थे? ये लॉ मेंबर थे वाइसरॉय के एग्जीक्यूटिव काउंसिल के। कब गठित हुआ? उन्नीस सौ दो में। और इनका रिकमेंडेशन के आधार पर क्या पास हुआ? इंडियन यूनिवर्सिटीज एक्ट उन्नीस सौ चार पास हो गया है। तो ये है आपका थॉमस रेले का। अब यहां पर देखिए उन्नीस सौ दस में एक सेपरेट डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन भी सेंटर में स्टैब्लिश होता है। इसके अलावा अगर कभी सवाल आ जाए कि भाई ये जो इंडियन यूनिवर्सिटीज एक्ट है ये पारित क्यों हुई, तो इसको समझ लीजिए गवर्नमेंट कंट्रोल करना चाहती थी नेशनलिस्ट फीलिंग्स को, कहां पर, एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स में, इसलिए इसको करने के लिए ये किया गया था। इसके अलावा यहाँ पे क्या हुआ, criticise by nationalist for tightening government control over universities. जो उस दौर के नेशनलिस्ट थे इन्होंने इसका अपोज किया। उन्होंने कहा कि भाई आप यूनिवर्सिटीज को कंट्रोल करना चाहते हो इसलिए आपने ये किया है। इसी फेज में एक और कमीशन है बहुत इंपॉर्टेंट, सैडलर कमीशन। किसने अपॉइंट किया? लॉर्ड चेम्सफोर्ड ने। किस लिए किया? कलकत्ता यूनिवर्सिटी के फंक्शनिंग को देखने के लिए। और इसमें दो भारतीय हैं, सर आशुतोष मुखर्जी, डॉक्टर जियाउद्दीन अहमद। अब ये सैडलर कमीशन का मेजर काम क्या था, रिकमेंडेशन क्या था? सेकेंडरी एजुकेशन बोलते हैं कि एक बोर्ड ऑफ सेकेंडरी एजुकेशन बनाओ और डिग्री कोर्सेज को तीन साल का करो। तो ये इनका मेजर रिकमेंडेशंस था। सात और नए यूनिवर्सिटीज बनाए गए, पहले हमने देख रखा है पांच, क्या थे पांच, अभी यहीं पे देख लीजिए फिर से, कलकत्ता, बॉम्बे, मद्रास, पंजाब और इलाहाबाद। और उसके बाद सात जो नए बने, बनारस, मैसूर, पटना, अलीगढ़, ढाका, लखनऊ, उस्मानिया। तो अब हो गए बारह यूनिवर्सिटी कुल मिलाकर। इसके अलावा कुछ कॉलेजेस बने जैसे काशी विद्यापीठ हो गया, जामिया मिलिया इस्लामिया हो गया, ये सारे भी कॉलेजेस इस दौर में बनते हैं। एक और कमेटी, हार्टॉग कमेटी उन्नीस सौ उनतीस में, ये क्या बोलती है कि भाई कंसोलिडेट कीजिए और इंप्रूव करिए प्राइमरी एजुकेशन को। प्राइमरी एजुकेशन के बारे में इससे पहले जो चर्चा हुई थी वो किया था हंटर कमीशन ने, और ये फिर बोल रहे हैं कंसोलिडेट कीजिए और इंप्रूव करिए। इसके अलावा ये बोल रहे हैं कि एक सेलेक्टिव सिस्टम होना चाहिए यूनिवर्सिटी में एडमिशन के लिए, और यूनिवर्सिटी में कोर्सेज चलाइए इंडस्ट्रियल और कमर्शियल करियर के लिए भी। तो ये एक और चीज ये यहाँ पे रिकमेंड कर रहे हैं। और इसके बाद एक बहुत important Wardha scheme of basic education propose किया जाता है। कमेटी है जाकिर हुसैन की। क्यों? क्योंकि गांधी जी ने बहुत सारे आर्टिकल्स पब्लिश किए थे अपने मैगजीन, अपने पेपर हरिजन में, और वहां से अब आया Wardha scheme of basic education. अब इस स्कीम को कई जगह नई तालीम, बेसिक एजुकेशन, बुनियादी तालीम या बुनियादी शिक्षा या बेसिक शिक्षा, किसी भी नाम से लिया जाए, नाम एक ही है। वर्धा कहाँ है? महाराष्ट्र में, नागपुर के बगल में। ये सोच किसकी थी? गांधी जी की, जिन्होंने कई सारे कंस्ट्रक्टिव प्रोग्राम शुरू करने चाहे कि इकोनॉमिक, एजुकेशनल और सोशल डेवलपमेंट हो सके लोगों का, पीपल का। अब मैंने जैसे पहले कहा हरिजन में छपा था, इनका बहुत सारा आइडियाज था, उसके आधार पे ये आया। अब एक कॉन्फ्रेंस हुआ, वर्धा स्कीम जो आती है वो कहाँ पे हुआ? एक कॉन्फ्रेंस हुआ जिसको ऑल इंडिया एजुकेशन कॉन्फ्रेंस भी कहते हैं। किस जगह पे? वर्धा पे। कब? बाईस और तेईस अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतीस में, क्योंकि एक नया सिस्टम एजुकेशन का एक नया स्कीम इन्हें बोलना था। अब इसके लिए क्या हुआ, उस दौर में जो इलेवन स्टेट्स में जो इलेक्शन हुए थे, प्रांत में इलेक्शंस हुए थे, उसमें आठ में कांग्रेस की गवर्नमेंट बनी और उसके सात के एजुकेशन मिनिस्टर्स यहाँ कॉन्फ्रेंस में शामिल हुए थे।
गांधी जी खुद इस सेशन के प्रिसाइडिंग ऑफिसर थे, प्रिसाइड उन्होंने किया था। इस सेशन से कमेटी का गठन होता है जिसके अध्यक्ष डॉक्टर जाकिर हुसैन है, हमारे तीसरे प्रेसिडेंट नाइनटीन सिक्सटी सेवन से सिक्सटी नाइन, पहले प्रेसिडेंट जो कि कार्यकाल के दौरान मर गए थे, इनकी मृत्यु हो गई थी। और इसमें नौ मेंबर्स थे। अब मेंबर्स का नाम कुछ देख लीजिए। इसमें इंपॉर्टेंट एक विनोबा भावे हैं, काका कालेलकार हैं, ये दो नाम बिल्कुल याद रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट नाम है। और इस कमेटी का जो रिपोर्ट था मार्च अड़तीस में आया, इसे ही वर्धा स्कीम ऑफ एजुकेशन कहा गया और कांग्रेस ने इसे एक्सेप्ट किया। याद रखना कहां एक्सेप्ट किया, हरिपुरा सेशन। प्रेसिडेंट कौन थे उस वक्त के? सुभाष चंद्र बोस। अप्रूव तो गांधी जी ने पहले ही किया था, कांग्रेस के सेशन में रखा हरिपुरा के, और बोस ने इसे स्वीकृति दी। तो ये चीजें आपको इस कमेटी की याद रखनी है। लास्ट चीज, सार्जेंट प्लान। जाने के ठीक पहले उन्नीस सौ चौवालीस में एक और प्लान आया। प्लान क्या कहता है कि भाई एलिमेंट्री स्कूल और हाई स्कूल्स बनाइए, universal compulsory education for all children between six to eleven. आप देखिए अभी हमारे यहाँ ऑलरेडी आर्टिकल फंडामेंटल राइट में आ चुका कि छह से चौदह साल के सभी बच्चों को एजुकेशन मिलना चाहिए कंपलसरी। ये पहली बार इस वक्त बोल रहे थे, जाने वाला दौर आ गया था इनका, तो बोलने में अब क्या जाता है। इसके अलावा बोलते हैं हाई स्कूल दो तरीके का बनाइए, एक एकेडमिक और एक टेक्निकल या वोकेशनल। तो ये तमाम बातें थी एजुकेशन से जुड़ी हुई। इस तरह से सवाल आ सकता है, देख लीजिए कि क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में इन चार चीजों को बोल रहा है। अभी देखिए, अब इस तरह का सवाल आ जाए तो जैसे अभी हमने कहा ना सार्जेंट, अभी जस्ट लास्ट में पढ़ा, मतलब कुछ भी होगा वन टू फोर थ्री तो लास्ट में ही रहेगा। हो सकता है फोर टू वन भी हो जाए, फोर वन टू भी हो जाए, वन फोर टू भी हो जाए, लेकिन थ्री लास्ट, थ्री लास्ट में कौन है? ये तो गलत है। अब थ्री लास्ट में भाई बाकी भी तो याद होना, अब याद करना होगा मैकोले पहले आया, हंटर पहले आया, वुड्स पहले आया, तो हमने पढ़ रखा है। ऑर्डर था टू वन फोर थ्री, तो ऑप्शन कहाँ है? ए। तो इस तरीके से आप एक जगह बस लिख लीजिए ये सारे, जैसे मैकोले है, फिर वुड्स डिस्पैच है, फिर हंटर है, फिर रेले है, फिर सैडलर है, सैडलर के बाद हार्टॉग है, हार्टॉग के बाद वर्धा था, वर्धा के बाद सार्जेंट था। तो ये तमाम चीजों को एक जगह लिख लीजिए, इस ऑर्डर में रख लीजिए, याद इससे ज्यादा सवाल नहीं आएगा। जितना हमने किया एजुकेशन चैप्टर में, ये हमारे एग्जाम के लिए मोर देन सफिशिएंट है। एक मैंने आपको सैंपल क्वेश्चन भी दिखा दिया। That's all from this class दोस्तों, thank you, good bye.